नमस्का दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब के एजुकेशनल चैनल आर्ट यान कला में आज हम पढ़ेंगे पेंटिंग ड्राइंग से संबंधित चितरकला से संबंधित उन प्रमुख क्यूशन को देखेंगे जो कि हमारे एक्जाम पॉइंट अव्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे एक्जाम में हमेशा ये क्यूशन आते ही रहते हैं और आने की संभावना है क्योंकि हम यह देखेंगे कि जल्दी से जल्दी एक्जाम होने वाले हैं तो इन केशनों को ध्यान से विधुवत पढ़ेंगे और मैं आपसे यह अन्रोद करूंगा कि वीडियो की पार्ट को देख रहे हैं तो उसको एक बार देख के छोड़ी इनमत क्योंकि दुबारा उसक किस्टन के बारे में डिटेल में अगर आप खुछ कहना चाह रहे हैं वो भी विधुवत बताएं जिससे कि आपका अच्छे तरीके से तैयारी हो जाए और अगर आप एक बार लिख देते हैं तो वो अच्छे से तैयार हो ही जाएगा जो भी सुझाओ देना है कमेंट्स ब गुबिन्द का चिट्रन किया दूसरा क्यूशन लेखक मतिराम किसके दर्बार में रहता था वो भाई सिंग के दर्बार में रहता था Q3. ब्लू पाटरी किस जगह की प्रसिद्ध है? जैपूर, राजस्थान, दिल्ली, मुंबई तो ब्लू पाटरी ये जैपूर की प्रसिद्ध है चोथा क्यूशन देखते हैं, दप्रिंस पुस्तक किसने लिखा? चाणक मेगस्थनीज मैकेयावेली किसने लिखा? दप्रिंस नाम पुस्तक तो मैकेयावेली ने लिखा पाचवा क्यूस्चन देखते हैं काश्ट कला का सरवप्रथम प्रियोग किस ने किया था आरियों ने मर्यों ने यहुदियों ने तो मर्यों ने काश्ट कला का सरवप्रथम प्रियोग किया था च्छटा क्यूस्चन है और बहुत ही इंपोर्टेंट क्यूस्चन है सिल्प सास्त्र के अनुसार इस्त्री की भों किसके साद्रिस से किसके समान बताई गई है अंडाकार के समान नीम के पत्ते के समान धनुस के समान मचली के समान तो सिल्प सास्त्र में इस्त्री के भों को ध पुरुष की समान बताया गया है। यह एक नंबर का क्योश्चन बनी जाता है कि किसकी भाओं या कौन सी चीज, किसकी नेत्र, किसकी होट, किस आकरित के किस साद्रिश बनाए गये हैं। जिसको हम डिटेल से एक बार देख लेते हैं। चित्र सूत्र में साद्रिश को चित्र की प्रधान वस्ट माना जाता है। सिल्फ सास्त के अमसार अगर साद्रिश को देखा जाये तो मुखाकृती, जो मुखाकृती है, इस्तिरमुख है वो अंडाकार दिखाया जाता है। पुरुष की भाओं नीम की पत्ती के समान दिखा जाता है और बिलासी जो नेत्र होते हैं वह परवल के फाक के समान दिखा जाता है छंचन नेत्र जो हैं वह मचली के समान दिखा जाता है क्योंकि मचली बहुत तेज होती वह इसलिए अगर इस्त्री की जो कमर है उसको डमरू के समान दिखा जाता है और पुरुस की जो कमर है उसको सिंग के समान दिखा जाता है, सीर के समान दिखा जाता है, पुरुस की कंधे को गजमस्तक के समान दिखा जाता है, अगर पुरुस की कंधे की बात आती है, तो सिल्फ सास्त में जो साद्रिश बताया गया है वो गजमस्त के समान गजमस्तक के समान दिखाया जाता है और कान की बात किया जाता है तो गिद्धाकृती समान दिखाया गया है और ठोंडी जो होती है ठोंडी वो आम की गुठली के समान दिखाया जाता है तो ये सिल्वसास्त के अनुसार जो स प्रकार से बारतिर पूछे जाते हैं क्यूस्चन में तो उसको डिटेल में बता है। साथवा क्यूस्चन देखते हैं हिंगेल ने किस कला को स्रिष्ट माना है। तो वो काब विकला है। अठवा क्यूस्चन हैं मूर्ति कितने आयामी होती है। नवा क्यूस्चन हैं इन में से किसने इंपेस्टो से चितरनकार प्रारम्भ किया। टर्नर, डोमी, जान ब्रिंट वाई, वींची, जान ब्रिंट वाई जो हैं, उन्होंने इंपेस्टो से चितरनकारी किया, रस्मा क्यूस्चन है, टाइबल आर्ट संबंधित है, जन्जात से, आधि कला से, बहुत विच्वों से, इनमें से कोई नहीं, तो जो टाइबन कला है वो जन्जात, टाइबल आर्ट जन्जात से संबंधित है, इगरहमा क्यूस्चन भारत में पहला फोटो स्टीडियो कहां खोला गया, मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता, पूना, तो जो पहला फोटो स्टीडियो खोला गया, वो कलकत्ता में खोला गया, बरहमा क्यूस्चन अभ बनजनावादी जो चितकला का प्रारम हुआ जर्मनी में प्रारम हुआ तिरवा क्यूशन अनार कली की कब्र कहा है पतेपूर लाहोर दिली आगर्रा तो लाहोर में अनार कली का लाहोर में कब्र है 14. साक्षी कला बनाई जाती है भूम पर दिवार पर कपड़ा पर कागज पर भूमी पर बनाई जाती है 15. जैन सब्द का अर्थ क्या है बिजेता महापूरुस तिर्थंकर सक्ती तो बिजेता ये जैन का सब्दिक अर्थ है 16. किसके समय में सरवाधिक रति संबंधित चित्रण हुआ है साजहां दारा फरुक सियार या औरंग जीप किसके समय सरवाधिक रति संबंधित चित्रण हुआ है तो वो फरुक सियार के समय सबसे ज़्यादा रति संबंधित चित्रण हुआ है सत्रमा क्यूचन है गढ़ी कलाकार परिसर इस्थित है लखनाव दिल्ली करनाटक कलकत्ता तो गढ़ी कलाकार जो है वो दिल्ली में इस्थित है अठ्रमा क्यूचन है मैरीज आफ राक्स चित्र किस से संबंधित है वो रैफेल से संबंधित है उनिसमा क्यूचन दक्राय मूर्ती किसकी है दक्राय मूर्ती किसकी है तो दक्राय मूर्ती ये अमरनात सहगल की है बहुत ही फेमस मूर्ती है अमरनात सहगल की दक्राय बिजापुर गोलकुंडा अहमद नगर चा कस्मीर तो गोलकुंडा से संबन्दित है रागनी मधु माध्वी सैनी का स्वपन किसका चित्र है तो सैनी का स्वपन ये जो चित्र है वो रैफेल का चित्र है गुप्त कालीन लक्षमन मंदिर कहा है कानपूर अजमेर मेरट जोधपूर तो कानपूर उत्तर प्रदेश में गुप्त कालीन लक्षमन मंदिर है 25 हमा क्यूस्चन है 25 हमा क्यूस्चन जहाज महल कहां इस्थित है जहाज महल अजमेर दिल्ली जैपूर या मांडू तो जहाज महल मांडू में इस्थित है 26. दिवाइन कमेडी के लेखक हैं कौन हैं पिसारो सिसली दानते मूरे तो दिवाइन कमेडी के जो लेखक हैं वो दाते हैं 27. तिरंगा ज्ञडे की लंबाई का माप जो है वो क्या है canaddy 2, 3, 2, 3, 3 तो यह option number B सही है 3, 2 यह तिरंगे जडे की एपने रास्ती दोज की माप है अठाई सावा क्यूस्टन है बिडला एकडमी आफ आर्ट एंड क्राफ्ट कहां इस्तित है दिल्ली मुंबई कलकत्ता लखनव तो बिडला एकडमी आफ आर्ट एंड क्राफ्ट ये कलकत्ता में इस्तित है तो दोस्तों ये रहा मेरा बहुत ही इंपोर्टेंट क्यूस्टन इ पढ़िए अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें आपको कोई भी वीडियो बेरा अच्छा लगे तो लाइक एक बार जरूर करिए और सेयर करिए जिससे आपके दोस्तों तक पहुचें थेंक यू और वाचिंग वीडियो